तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की Infranews. पहली खबर जो आ रही है वो है हमारी बेंगलुरु सबर्बन रेलवे प्रोजेक्ट से रिलेटेड, जहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन अचीव किया गया है, जहाँ पे इस प्रोजेक्ट के लिए जो पहला पियर कैप लगाया जाना था उसको लगाने का काम कर लिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप जानते हो one of the most significant projects होने वाला है ये बेंगलुरु के लिए, और इसके हिसाब से यहाँ पर काफी बड़े लेवल पे अभी काम शुरू हो गया है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है मुंबई से, जहाँ पर मिड चौकी फ्लाईओवर के पास में जो एक टी शेप फ्लाईओवर है उसका इनॉग्रेशन जो है वो किया गया है और जिसके दौरान झगड़े भी हुए हैं। तो दोस्तों मिड चौकी बेसिकली एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सिग्नल है मलाड के पास में मुंबई में। यहाँ पर बेसिकली एक जंक्शन है, उसके ऊपर मेट्रो है, तो मेट्रो और रोड के पीछे से फ्लाईओवर बनाया गया। अब ये फ्लाईओवर बहुत ही ज्यादा बटला है या कहे तो काफी हाइट में छोटा है, जहाँ से ज्यादा बड़े व्हीकल्स पास नहीं कर पाएंगे, लेकिन बहुत लंबे समय से यह वेटेड था, हेवी ट्रैफिक यहाँ से इश्यूज आ रहे थे, लेकिन अब इसे ओपन किया गया है। अगली खबर दोस्तों ये Odisha based drone technology startup IG drone से रिलेटेड, जिन्होंने सिक्योर किया है वन मिलियन यूएस डॉलर का फंडिंग अपने पहले राउंड के दौरान। तो इन्होंने कहा है कि अगले छह महीने में तीन मिलियन डॉलर्स रेस करने का इनका प्लान है और इंडिया और अब्रॉड दोनों तरफ में इनके ऑपरेशंस को बढ़ाने का काम इन्होंने डिसाइड किया है। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है वापस उड़ीसा से रिलेटेड, जाके सीएम के द्वारा एलोकेट किए गए हैं 855 crore rupees for the renovation of six decade old canal system connected to Hirakud dam. तो आप जानते हो दोस्तों एक डैम जो है बहुत जरूरी होता है स्टेट के एक बहुत बड़े हिस्से के लिए। ऑब्वियसली साठ साल हो गए हैं तो डैम उसके कैनाल्स वगैरह को मेजर रिपेयरिंग्स की रिनोवेशन की जरूरत पड़ेगी और इसके लिए ये 855 करोड़ रुपीस अप्रूव किए गए हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है सेंट्रल रेलवे से रिलेटेड, जिन्होंने डिसाइड किया है कि वो एक बहुत ही ज्यादा बड़ा मेजर अपग्रेड करेंगे मुंबई के उनके सबर्बन नेटवर्क और मेन लाइन के लिए। तो बेसिकली यहाँ पर जो सबर्बन रेलवे स्टेशन से बियॉन्ड थाने उनको मिनिमम पंद्रह डब्बों की ट्रेन को अकोमोडेट करने के हिसाब से बनाया जाएगा। तो करेंटली दोस्तों कल्याण वगैरह तक जो है फिफ्टीन कोच की ट्रेन चलती है, लेकिन उसके बियॉन्ड जो है फिफ्टीन कोच की ट्रेन नहीं चलती क्योंकि कई सारे प्लेटफॉर्म ऐसे जिनकी लेंथ उतनी नहीं है। अब इनको बढ़ाया जाने का प्लान जो है गवर्नमेंट कर रही है क्योंकि उसके जैसे बारह के बदले पंद्रह डिब्बों की ट्रेनें भी चल पाएगी। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो है लार्सन एंड ट्यूब्रो से रिलेटेड, जिन्होंने काम शुरू कर दिया है on installation of electrification mast on the viaduct of Mumbai Ahmedabad high speed rail project. तो यहाँ पे दो इंटू ट्वेंटी फाइव किलोवाट के ओवरहेड इक्विपमेंट्स को लगाया जाने वाला है। आप जानते हो गुजरात के अंदर बहुत बड़े लेंथ पे वायडक्ट्स का काम जो है वो कंप्लीट हो गया है, गर्डर्स का काम कंप्लीट हो गया है, इसके ऊपर ट्रैक इंस्टॉलेशन तक शुरू हो गया है कई सेक्शंस के ऊपर, कई स्टेशन के अंदर तो लिटरली जो है रूफिंग वीफिंग का काम करके एंड के काम किए जा रहे हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट अभी आप कहे जो ट्रेन चलाने के जो चीजें हैं ट्रैक ओएचई, इसके ऊपर काम शुरू हो गया है। तो तकरीबन पंद्रह हजार करोड़ का ये कॉन्ट्रैक्ट है जिसके अंतर्गत काम किया जा रहा है तेजी से। अगली खबर दोस्तों आ रही है अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी से रिलेटेड, जो कि यूएई का लार्जेस्ट सोवरेन वेल्थ फंड है और इन्होंने कहा है कि वो अपने इंडिया ऑपरेशंस मंडे से कमेंस कर रहे हैं और इसके लिए उनको रेगुलेटरी अप्रूवल मिले हैं। इसके लिए ऑफिस जो उन्होंने चुना है वो है गिफ्ट सिटी के अंदर। तो ये जो इन्वेस्टमेंट फंड है दोस्तों, सॉवरेन वेल्थ फंड, तो दोस्तों कई सारी कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया, हमारा भी एक बहुत मल्टी बिलियन डॉलर का बड़ा फंड है, लेकिन स्पेशली मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के काफी ज्यादा बड़े फंड है क्योंकि इनके पास में अभी तो पैसा बहुत सारा है ऑयल का, लेकिन कल को फ्यूचर में इनको पता है कि ये पैसा जो है वो आएगा नहीं आएगा भरोसा नहीं है, तो इनको जरूरी है पैसे को इन्वेस्ट करे, सही जगह पे लगाए, बिजनेसेस में, कंट्रीज में, इकोनॉमीज में, उसका पैसा अपने यहाँ पे ले आए, बिजनेस बिजनेस क्रिएट करे। तो इस तरीके से फंडिंग भारत में बहुत ज्यादा होती है। इसके लिए इनको इंडिया में एक ऑफिस की जरूरत थी जो कि इन्होंने गिफ्ट सिटी के अंदर ओपन कर दिया है। आज के आसपास सवाल के बारे में बात करें तो फ्रैंक वुड्स पूछते हैं, do you think government should build rail cum road bridge over the river if the bridge length is exceeding more than two kilometre, mostly over Ganga Brahmaputra river? तो देखो यार, इसके अंदर ना बहुत इश्यूज होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक जगह पे अगर रोड रेल ब्रिज दोनों एक साथ बनाना है सिंगल सेक्शन या सिंगल स्ट्रक्चर में, तो पहली बात तो ये देखना पड़ता है कि वहां पे सच में दोनों तरफ में रोड कनेक्शन कैसा है, रेल कनेक्शन कैसा है। अगर वहां पे रोड पहुंचता ही नहीं है, रोड किसी और रूट से जाता है, तो वहां पे जबरदस्ती का अगर ब्रिज बनाने जाएंगे तो फिर रोड भी बनाना पड़ेगा। ट्रैक्स के लिए फिर भी कम से कम जो है प्लानिंग अलग तरीके से होती है और रोड अगर आ रहा है तो वो अलग तरीके की प्लानिंग होती है। सेकेंड इशू ये आता है कि ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट पैसा बचा लेती है या समय बचा लेती है ऐसा कोई ब्रिज बनाकर। रोड कम रेल ब्रिज जो होता है वो मोस्ट केसेस के अंदर बहुत ज्यादा महंगा होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि दो अलग ब्रिजेस से महंगा वो पड़ेगा, लेकिन कंपेरेटिवली प्राइस डिफरेंस जितना आप सोचते हो उतना नहीं होता है, क्योंकि आपको लिटरली एक काफी ज्यादा मजबूत स्ट्रक्चर बनाना पड़ता है। आपका जो स्टील यूजेज है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। हाँ, आपका जो जगह है और जो मे बी टाइम हो सकता है कंस्ट्रक्शन का, वो अच्छा खासा इंपैक्ट हो सकता है। एट द सेम टाइम बहुत सारे जगहों पे जो है रेलवेज अपने ब्रिजेस बना रही है और रोड जो है वो स्टेट का हो सकता है, किसी पीडब्ल्यूडी का हो सकता है, एनएचएआई का हो सकता है। तो वहां पे फिर जो पेपर वर्क का कोऑर्डिनेशन है, फंडिंग का कोऑर्डिनेशन है, कौन कितना पैसा देगा, कौन कौन से मॉडल पे ब्रिज बनवाना चाहता है, किसी को टोल चाहिए किसी को नहीं चाहिए, रेलवेज तो टोल जमा कर नहीं पाएगी। तो ऐसे कई चीजों को देखते हुए जो उसका एक डॉक्यूमेंटेशन या ब्यूरोक्रेटिक इशू भी है वो बड़ा होता है। तो इसके लिए जब भी कोई ऑप्शन नहीं होता और बेस्ट ऑप्शन होता है कि रोड कम रेल ब्रिज बनाया जाए तब उसको बनाना ठीक है, लेकिन वरना नॉर्मल ब्रिजेस जो है उससे भी काम चल सकता है। उम्मीद करता हूँ आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपके पास कोई सवाल है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अगर कोई न्यूज सबमिट करनी है तो उसके लिए भी आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी। मिलेंगे अगले वीडियो में।